Hi guys, what's up? Welcome back to the crash course of Gravity Circle. मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, क्लास 10th के स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का gravity circle पर वापस से स्वागत है। आज है वेडनेसडे और आज 8 बजे एज एक्सपेक्टेड आप लोगों के सामने हाजिर हूं और आप लोगों के क्रैश कोर्स में lecture number 3 carbon and its compound कर लेकर आ चुका हूं। तो गाइस, पिछले दो लेक्चर्स में आई होप आप लोगों को किसी भी तरीके की कोई भी परेशानी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। और आज गाइस हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं हमारे carbon एंड इट्स कंपाउंड का नया टॉपिक जिसका नाम है allotropes of carbon. So let's get started. चलो गाइस, तो यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं एलोट्रॉप्स ऑफ carbon की। नाउ गाइस, एलोट्रॉप का मतलब क्या होता है? देखो, आपने सुना है कि ऑक्सीजन जो होता है वो एनवायरमेंट में O2 के फॉर्म में भी अवेलेबल होता है, और ऑक्सीजन अगर O3 के फॉर्म में अवेलेबल हो तो वो बन जाता है आपका ओजोन। क्या आप लोगों ने बात सुनी है? हाँ सर। तो अगर मैं बोलूं कि ओजोन में और ऑक्सीजन में दोनों कंपाउंड्स में ऑक्सीजन ही है, यानी इसमें दो ऑक्सीजन के एटम है, इसमें तीन ऑक्सीजन के एटम है, तो ये दोनों ही कंपाउंड प्योरली ऑक्सीजन से बने हैं। लेकिन ऑक्सीजन हमें लाइफ देती है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर ओजोन को मैं इनहेल कर लूं तो मुझे घबराहट होने लग जाएगी। It may lethal, it may cause toxicity to me, ये मेरे लिए टॉक्सिक हो सकती है। ये हमें सांस लेके जिंदा रहने में मदद करती है, तो ये हमें तकलीफ पहुंचा सकती है। हाँ, ये ओजोन लेयर का फॉर्म करती ताकि सन से आने वाली अल्ट्रावायलेट रेज वापस चली जाए, लेकिन ऑक्सीजन ये काम नहीं कर सकती। तो आप देख रहे हो कि दोनों सेम एलिमेंट से बनने के बाद, दोनों ऑक्सीजन से बनने के बाद दोनों की प्रॉपर्टी में जमीन आसमान का डिफरेंस है। ये कलरलेस है तो ये लाइट ब्लू कलर के आसपास की गैस होती है। तो ये दोनों एक दूसरे के क्या हैं? ये दोनों एक दूसरे के एलोट्रॉप्स हैं। तो एलोट्रॉप का बेसिकली मतलब क्या होता है? Allotropes are the different form of element that have different physical property but almost same chemical property, but have almost same chemical property. हमें यहां पर ऐसा लिखना चाहिए, but that have almost same chemical property. इसका मतलब क्या है कि आपके एलोट्रॉप्स ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो सब सेम एलिमेंट से बने हुए होते हैं। एलोट्रॉप्स ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो सेम एलिमेंट से बने हुए होते हैं, लेकिन उनकी फिजिकल प्रॉपर्टी में जमीन आसमान का डिफरेंस होता है और उनकी केमिकल प्रॉपर्टी में भी थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है। सर फिजिकल प्रॉपर्टी में तो डिफरेंस समझ में आ गया, अलग अलग सब्सटेंस है तो फिजिकल प्रॉपर्टी अलग होगी, लेकिन sir chemical property almost different या ऑलमोस्ट सिमिलर, ऐसा क्यों? मेरा प्यारा बच्चा, केमिकल प्रॉपर्टी किस पर डिपेंड करती है? एलिमेंट के एटम्स पर।
एटम्स के अंदर मौजूद इलेक्ट्रॉन्स पर। इलेक्ट्रॉन्स डोनेट होंगे, इलेक्ट्रॉन्स एक्सेप्ट होंगे, इलेक्ट्रॉन्स शेयर होंगे, उस पर डिपेंड करेगी। तो इवन दो आपके अलग-अलग सब्सटेंसेस मौजूद हैं, इवन दो आपके अलग-अलग सब्सटेंसेस का जो कंपाउंड बनाने का तरीका है वो अलग-अलग है, लेकिन इन सब में एटम तो सेम होगा। तो सेम एटम होने की वजह से इनकी केमिकल प्रॉपर्टी ऑलमोस्ट सेम हो जाती है, लेकिन इनके कंपाउंड बनाने के तरीकों से, इनके एटम्स के जुड़ने के तरीकों से इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज में चेंज आ जाता है। सो बेसिकली एलोट्रॉप्स का मतलब आपको समझ में आ गया। एलोट्रॉप्स ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो सेम टाइप के एलिमेंट से बनते हैं, जिनकी फिजिकल प्रॉपर्टी एक दूसरे से तो अलग होती है, बट केमिकल प्रॉपर्टी इनकी ऑलमोस्ट सेम होती है। ऐसे कंपाउंड्स को एलोट्रॉप्स बोलते हैं। जैसे कि ओजोन एंड ऑक्सीजन, ये दोनों ऑक्सीजन के एलोट्रॉप्स कहलाएंगे। ये दोनों आपके ऑक्सीजन के एलोट्रॉप्स कहलाएंगे। Both of them will be the allotropes of oxygen. क्या ये बात समझ में आई? लेकिन यहां तो सर हम लोग carbon एंड इट्स कंपाउंड नाम का चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो हम लोगों को तो carbon के एलोट्रॉप्स पढ़ने चाहिए, बस उसको पढ़ने की तरफ चल रहे हैं। आगे एक बात और डिस्कस कर लेते हैं। The phenomenon of existence of allotropic form of an element is called as allotropy. मतलब ऑक्सीजन एलोट्रॉपी शो कर रहा है। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन के पास में पावर है कि वो ओजोन और ऑक्सीजन दोनों के फॉर्म में अपने आप को ढाल सकता है। ओजोन भी बन सकता है O3, ऑक्सीजन भी बन सकता है O2। तो मैं कहूंगा मेरा जो ऑक्सीजन नाम का एलिमेंट है, ये ऑक्सीजन एलिमेंट के अगर दो एटम जुड़ गए तो ऑक्सीजन गैस, तीन एटम जुड़ गए तो ओजोन गैस। तो ऑक्सीजन यहां क्या शो कर रहा है? ऑक्सीजन यहां पर शो कर रहा है एलोट्रॉपी। तो किसी भी एलिमेंट की ये पावर, किसी भी एलिमेंट की ये पावर कि वो एलोट्रॉपी फॉर्म्स बना सकता है, वो एलोट्रॉप्स बना सकता है, उसे बोलते हैं एलोट्रॉपी। तो phenomenon of existence of allotropic form of an element, एक एलिमेंट अपने आप को कितने एलोट्रोपिक फॉर्म में बना सकता है, that is called as allotropy. आगे बढ़ते हैं एंड गाइस carbon के एलोट्रॉप्स की बात करने की तरफ चलते हैं। आप सभी लोग स्टार बनाकर एक पॉइंट जरूर लिखें कि हमारा जो carbon होता है, carbon के there are three possible allotropes. आप सभी लोग जानते हैं carbon के तीन एलोट्रॉप्स होते हैं, जिसमें पहला फॉर्म होता है आपका डायमंड, दूसरा टाइप होता है आपका graphite. Both of them are naturally occurring in nature, दोनों नेचर में नेचुरल होते हैं। और तीसरा फुलरेन, फुलरेन, बकमिंस्टर फुलरेन। ये तीनों के बाद हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे, लेकिन जो सबसे पहला एलोट्रॉप है डायमंड, आओ हम इसकी बात करना शुरू करते हैं। गाइस, डायमंड, ग्रेफाइट और फुलरेन, ये तीनों के बारे में अभी तो खैर ठीक है, क्लास 11 तो, तो छोड़ो, क्लास 12 तक काम रहता है, तो अच्छे तरीके से ध्यान से पढ़ेंगे। डायमंड, गाइस डायमंड के अंदर क्या होता है, आप यहां पर देखो, ये आपका एक डायमंड में एक carbon का एटम है। ये एक carbon का एटम अपने आप को 1, 2, 3 और 4 carbon के एटम से जोड़ के रखता है। अब आप इस carbon के एटम पर फोकस करो, ये carbon का एटम अपने आप को 1, 2, 3, 4 carbon के एटम से जोड़ के रखेगा। आप इस carbon के एटम पर फोकस करो, ये carbon का एटम अपने आप को 1, ये इसके पीछे 2, ये इसके आगे 3 और ये इसके आगे 4 carbon से जोड़ के रखता है। यानी कि यहां पर आप ध्यान रखेंगे कि डायमंड में ईच carbon एटम, हर carbon एटम, हर carbon एटम अपने आप को 4 carbon के एटम से बॉन्ड करके रखता है। यानी डायमंड में आप किसी भी carbon एटम पर अगर नजर डालोगे, तू carbon, अच्छा तो तू 4 से जुड़ा हुआ है, तू carbon, अच्छा तू भी 4 से जुड़ा हुआ है, तू carbon, अच्छा तू भी 4 से जुड़ा हुआ है। यानी डायमंड के अंदर हर carbon एटम अपने आप को 4 carbon के एटम से जोड़ के रखता है। Each carbon atom is surrounded with 4 carbon atom, each carbon atom is surrounded with 4 carbon atom, each carbon atom is surrounded with, is bonded with 4 carbon atom, each carbon atom is bonded with 4 carbon atom, each carbon atom is bonded with 4 carbon atom. और इस तरीके से आपको एक बढ़िया वाला, शानदार वाला, चमकीला और सुंदर सा हीरा दिखाई देता है। क्या ये बात आप लोगों को समझ में आई? And ultimately it give rise to the diamond. ये आपके डायमंड को फॉर्म करके देता है। बोलो मेरे प्यारे बच्चों, क्या आप लोगों को ये बात समझ में आ गई? अच्छा, क्योंकि यहां पर हर carbon 4 carbon से जुड़ा है, इतनी टाइट बॉन्डिंग है कि ये बहुत ज्यादा रिजिड हो जाता है, बहुत ज्यादा ठोस, बहुत ज्यादा कठोर, बहुत ज्यादा रिजिड, बहुत ज्यादा हार्ड हो जाता है। एंड इसका एक 3 डायमेंशनल स्ट्रक्चर होता है, it have a 3 dimensional structure. क्या ये बात आप लोगों को समझ में आ रही है? मतलब डायमंड का स्ट्रक्चर कैसा है? थ्री डी। थ्री डी मतलब आप इसे एक्स एक्सिस पर भी देख सकते हैं, वाई एक्सिस पर भी देख सकते हैं और जेड एक्सिस पर भी देख सकते हैं। आप देखो ये डायमंड आपके सामने मैंने ये स्ट्रक्चर बना रखा है, ये डायमंड थ्री डी होता है। आप डायमंड को ऐसे घुमा के देख सकते हो, आप डायमंड को ऐसे देख सकते हो, आप डायमंड को ऐसे देख सकते हो। डायमंड एक थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होता है। गाइस, डायमंड के अंदर एक carbon एटम चार से, ये carbon एटम चार से, यानी डायमंड के अंदर जितने भी carbon एटम है वो सब चार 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 से जुड़े हुए होते हैं। इसीलिए इनकी बॉन्डिंग इतनी मजबूत, इतनी ठोस और इतनी ज्यादा खतरनाक हो जाती है कि डायमंड एक्सट्रीमली हार्ड सब्सटेंस बन जाता है। इनफैक्ट डायमंड के बारे में एक बात आप ध्यान रखना, डायमंड हमारी अर्थ पर हार्डेस्ट नोन सब्सटेंस है। दुनिया में डायमंड से ज्यादा हार्ड और डायमंड से ज्यादा खतरनाक कोई नहीं है। इनफैक्ट डायमंड लोहे को भी कट कर सकता है। डायमंड प्लेटेड बहुत सारे मार्केट में औजार आते हैं जो डायमंड की प्लेटिंग होने की वजह से लोहे को, दीवारों को, किसी भी चीज को कट कर देते हैं। इनफैक्ट जो सर्जरी करने के लिए जो इक्विपमेंट्स आते हैं उसकी जो धार होती है, उस पर जो शार्पनेस होती है वो डायमंड प्लेटेड होती है। सो डायमंड दुनिया का, वर्ल्ड का हार्डेस्ट सब्सटेंस है जो हर चीज को काट सकता है। डायमंड का मेल्टिंग पॉइंट आप खुद समझ लीजिए 3843 केल्विन, मतलब लगभग लगभग आप मान के चलो 3500 डिग्री सेल्सियस। यानी अगर यहां पर अब गर्मी पड़ने वाली है तो अगर 40 डिग्री या 45 डिग्री गर्मी पड़ती है तो हम लोग सोचते हैं बाप रे कितनी गर्मी है। सोचो 50 डिग्री सेल्सियस में अपनी वाट लग जाती है, तो डायमंड को मेल्ट करने के लिए तो 3500 डिग्री सेल्सियस यानी सन पर चले जाओ, इतनी ज्यादा गर्मी चाहिए। मतलब अगर आप डायमंड को सन पे फेंक दोगे तब जाकर वो मेल्ट होगा, बॉईल होना तो बहुत दूर की बात है, इसलिए बहुत ज्यादा हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है। अच्छा, इतना कठोर है, इतना स्ट्रांग है, इतना हार्ड है, तो डेफिनेटली डेंसिटी भी बहुत ज्यादा होगी, बहुत ज्यादा डेंसिटी होगी। भाई डायमंड कितना होता है? इतना सा, छोटू सा। डेंसिटी काय पर डिपेंड करती है, किसी भी चीज की डेंसिटी काय पर डिपेंड करती है। Density is always equal to mass upon volume. मतलब कि आपका जो डायमंड है उसका वॉल्यूम तो जरा सा रहता है, डायमंड दिखने में इतना सा पिद्दू सा रहता है, लेकिन जरा से वॉल्यूम के अंदर carbon के इतने सारे एटम जुड़ते हैं, इतने सारे एटम जुड़ते हैं कि उन carbon के एटम का मास बढ़ जाता है। आप सभी लोग जानते हैं कि डेंसिटी जो होती है, density is directly proportional to mass. देखो डेंसिटी और मास आमने सामने, लेकिन डेंसिटी और वॉल्यूम अपॉन में है, तो density is inversely proportional to volume. मतलब कि अगर आपने वॉल्यूम को बढ़ा दिया तो डेंसिटी कम हो जाएगी, वॉल्यूम को कम कर दिया तो डेंसिटी बढ़ जाएगी। सिमिलरली अगर यहां पर आपने मास को कम कर दिया तो डेंसिटी भी कम हो जाएगी, अगर आपने मास को बढ़ा दिया तो डेंसिटी भी बढ़ जाएगी। तो अब यहां वाले डायमंड के केस में क्या हो रहा है, डायमंड के केस में मेरे प्यारे प्यारे किडूस आपका मास बढ़ रहा है और आपका वॉल्यूम घट रहा है। तो दोनों ही केसेस में आप देखो डेंसिटी बढ़ रही है, मतलब डायमंड का वॉल्यूम छोटा और छोटे से वॉल्यूम में अनकाउंटेबल, लाखों करोड़ों तो बहुत छोटा वर्ड है, अरबों खरबों अनकाउंटेबल carbon के एटम्स होते हैं। तो इतने सारे carbon के एटम्स का मास ज्यादा होता है, मास ज्यादा हो गया, वॉल्यूम कम हो गया, तो डेंसिटी अपने आप बढ़ गई। सर इतने से वॉल्यूम में इतने सारे carbon एटम क्यों आ गए? क्योंकि एक carbon एटम चार carbon एटम से जुड़ रहा है, इसकी बॉन्डिंग इस प्रकार हो रही है, इसकी बॉन्डिंग इतनी खतरनाक है कि इस तरीके की चीज हो रही है। अच्छा, डायमंड एक बैड कंडक्टर है, ऑब्वियसली डायमंड के अंदर आप देखो एक carbon के पास में टोटल चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और वो चारों के चारों इलेक्ट्रॉन्स carbon के चारों के चारों इलेक्ट्रॉन्स यूज्ड हो चुके हैं दूसरे carbon के एटम से जुड़ने के लिए। अब इस carbon के एटम के पास में अपने खुद के चार इलेक्ट्रॉन तो बिल्कुल भी फ्री नहीं है, और जो सामने वाले चार carbon से वो चार इलेक्ट्रॉन लाया था वो भी फ्री नहीं है, वो सब बॉन्डिंग में। So because of absence of free electron, because of absence of free electron, free electron के एब्सेंस होने की वजह से दे आर बैड कंडक्टर। अच्छा, दे आर केमिकली अनरिएक्टिव। देखो एक तो एक्सट्रीमली हार्ड है, दूसरा इसको मेल्ट करना मुश्किल है, तीसरा रिजिड है, चौथा डेंसिटी ज्यादा है, और पांचवा इसके पास में कोई फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है, कोई फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं है। और छठा, हर carbon चार carbon से ऑलरेडी जुड़ा हुआ है। अब आपके इस carbon के पास में पांचवें एटम से या पांचवी किसी चीज से जुड़ने की ताकत ही नहीं। भाई चार इलेक्ट्रॉन थे, चारों शेयर कर लिए, अगर एक दो इलेक्ट्रॉन बचते तो हम सोच सकते थे कि ये किसी के साथ रिएक्शन करेगा, लेकिन carbon के पास चार इलेक्ट्रॉन, चारों ने बॉन्डिंग कर ली। तो अब चारों ने जब बॉन्डिंग कर ली तो carbon के पास में कोई भी फ्री इलेक्ट्रॉन बचा ही नहीं, तो वो किसी के साथ भी रिएक्शन नहीं कर पाएगा। इसलिए आपका डायमंड इज केमिकली अनरिएक्टिव। देख लो आपका डायमंड मेरे प्यारे बच्चों कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देता है। This is how your diamond looks like, ठीक है।
सो गाइज, अनअकैडमी से आ गया एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट। अभी अनअकैडमी पर एक नया बैच लॉन्च होने वाला है जिसका नाम है अर्ली मास्टर, जो कि केवीपीवाई के लिए, दैट इज किशोर वैज्ञानिक प्रोत्साहन योजना। ये उन स्टूडेंट्स के लिए जो अब 10th क्लियर करने वाले हैं, जैसे आप लोग, और फिर आप लोग 11th में जाओगे तब आप इस साल नवंबर या दिसंबर में जब भी एग्जाम आएगी तब आप इसे क्लियर करेंगे। इसमें Amrita ma'am, Nitish sir, Siddharth sir और मैं, हम चार लोग मिलकर physics, chemistry, maths and biology पढ़ा रहे हैं। तो गाइस एनरोल करें नाउ।
चलिए डायमंड पढ़ने के बाद हम लोग हमारे अगले एलोट्रॉप की तरफ चलते हैं जिसका नाम है graphite. So the next allotrope which we are going to study is graphite. Now मेरे प्यारे बच्चों ग्रेफाइट क्या है? ग्रेफाइट के अंदर क्या होता है मेरे प्यारे किडूस, ग्रेफाइट के अंदर एक carbon एटम, एक, दो और तीन carbon एटम से जुड़ता है। ग्रेफाइट के अंदर क्या होता है, एक carbon एटम तीन carbon एटम से जुड़ता है। इसका मतलब यह है कि आपके carbon का एक इलेक्ट्रॉन ये इस carbon के साथ बॉन्डिंग में जा चुका है, इस carbon का एक इलेक्ट्रॉन ये इस carbon के साथ बॉन्डिंग में जा चुका है, इस carbon का एक इलेक्ट्रॉन ये इस carbon के साथ बॉन्डिंग में जा चुका है। सिमिलरली और carbon एटम होंगे, ये इससे जुड़ा, ये इससे जुड़ा, ये इससे जुड़ा, तो ये carbon के भी तीन इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग में इन कार्बन्स के साथ में जा चुके हैं। अब आप खुद ऑब्जर्व करने वाले हो कि carbon का एक इलेक्ट्रॉन अभी, ये carbon का एक इलेक्ट्रॉन अभी अनपेयर्ड रह गया। अच्छा ठीक उसी तरह अब इस carbon को देखो, ये carbon एक इससे जुड़ गया और एक इससे जुड़ गया, ये carbon एक इससे जुड़ गया, एक इससे जुड़ गया, और हो सकता है carbon ये तीसरे carbon से जुड़ जाए, ये भी तीसरे carbon जुड़ जाए। तो ये अभी हम लोग यहां पर देखेंगे नहीं क्योंकि ये डायग्राम को हम कॉम्प्लिकेट नहीं करना चाहते, इसलिए मैं बना नहीं रहा हूं। तो अब आप देखो इस carbon का भी एक इलेक्ट्रॉन खाली ले गया, इसका भी एक खाली रह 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 गया, इसका भी खाली रह गया। मतलब हर carbon क्योंकि तीन carbon से जुड़ रहा है, carbon के पास में टोटल चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, लेकिन चार में से एक carbon अभी इस वक्त सिर्फ तीन ही carbon से जुड़ रहा है। ये चौथा वाला इलेक्ट्रॉन जो है, ये इलेक्ट्रॉन चौथा वाला बिल्कुल फ्री है। तो अब आप ग्रेफाइट में जितने carbon देखोगे उन सभी carbon में चौथा वाला जो इलेक्ट्रॉन होगा वो चौथा वाला इलेक्ट्रॉन मेरे प्यारे बच्चों यहां पर फ्री होगा। क्या ये बात समझ में आ गई? ग्रेट। अब क्या होता है, each carbon atom is bonded to three carbon atom in same plane. Same plane में यानी आपको ऐसा दिखाई देगा, एक carbon, दो carbon, तीन carbon, चार carbon, यानी ये बीच वाला carbon जो है, ये बीच वाला carbon एक, दो और तीन carbon से जुड़ा हुआ है। तो जब आप इसको देखेंगे तो आपको ये ऐसा हाथ पे दिखेगा, जैसे आपने अपने हाथ पे एक carbon लिख लिया, एक carbon इधर जोड़ दिया, एक carbon इधर जोड़ दिया और एक carbon इधर जोड़ दिया। ये एक प्लेन में दिख रहा है, चपटा, डायमंड जैसा नहीं है कि एक carbon, एक carbon इधर, एक carbon इधर, एक carbon इधर और एक carbon उधर। नहीं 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 नहीं, नहीं ऐसा नहीं है। एक carbon, एक carbon इधर, एक carbon इधर, एक carbon इधर, बिल्कुल एक प्लेन पे आप एक पेपर पे इसको बना सकते हो। इस तरीके से आपको प्लेन दिख रहा होगा। समझ में आ गई बात आप लोगों को? ठीक है। अब क्या होता है, ये carbon इस तरीके से जुड़ते हैं कि एक हेक्सागोनल रिंग दिखे। हेक्सागोनल रिंग मतलब छह carbon की रिंग। देखो आपको यहां पर दिख भी रही है, ये एक carbon हो गया, ये दूसरा carbon, ये तीसरा carbon, ये चौथा carbon, ये पांचवा carbon और ये छठा carbon. इस तरीके से जुड़ता है। फिर ये carbon और ऐसे जुड़ जाएगा, ये फिर ये carbon भी आगे से जुड़ जाएगा, मतलब बेसिकली ये इस तरीके से जुड़ता चलता है और काम होता रहता है। तो ये इस तरीके से ग्रेफाइट जुड़ता है। अब देखो ये एक प्लेन हो गया, फिर इस प्लेन के नीचे एक और लेयर आपको दिखेगी, ये इस प्लेन के नीचे आप लोगों को एक लेयर और दिखाई देगी लाइकवाइज। तो ये दो प्लेन्स हो गए, फिर इसके नीचे एक और, मतलब आप इसको ऐसा इमेजिन करो कि आपकी ये डायरी है, ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर और कुछ नहीं, आपकी डायरी है। ये पहली लेयर, पहली लेयर के नीचे दूसरी लेयर, दूसरी लेयर के नीचे तीसरी लेयर, तीसरी लेयर के नीचे चौथी लेयर। तो आप इसको इकट्ठा करके देखेंगे तो एक लेयर के नीचे दूसरी, दूसरी के नीचे तीसरी, तीसरी के नीचे चौथी, पांचवी, छठी, करते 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 बहुत सारी आपको ऐसी लेयर्स दिखाई देती है। ठीक है, तो ये कुछ ऐसा इसका स्ट्रक्चर होता है। तो यहां पर क्या हो गया, one layer is placed over the another, एक के ऊपर दूसरी लेयर रखी हुई होती है। क्या ये चीज समझ में आ गई मेरे प्यारे बच्चों? नाउ सैंडविच, सैंडविच देखा है, बस सैंडविच जैसा, पहला ब्रेड मसाला ब्रेड मसाला ब्रेड, ये सैंडविच। अब यहां पर क्या होता है, ये जो आपकी फर्स्ट लेयर है और ये जो आपकी सेकेंड लेयर है, फर्स्ट और सेकेंड लेयर के बीच में हल्का सा गैप है। देखो अभी जब हम लोग हमारी नेकेड आईज से ग्रेफाइट को देखते हैं तब हमें समझ में नहीं आता, लेकिन जब हम इसको अल्ट्रा माइक्रोस्कोप से ऑब्जर्व करते हैं तब हमें इन दोनों लेयर्स के बीच में थोड़ा सा गैप नजर आता है। बहुत छोटा गैप होता है, ten to the power minus twelve metre जितना छोटा गैप होता है, लेकिन फिर भी गैप तो होता है। तो इन गैप्स की वजह से ये दो लेयर फिसल सकती हैं एक दूसरे के ऊपर। अब ये ज्यादा फिसल के इधर उधर ना चली जाए, इसलिए क्या होता है, ऊपर की लेयर के carbon का ये इलेक्ट्रॉन और नीचे की लेयर के carbon का ये फ्री इलेक्ट्रॉन, ये एक दूसरे से एक कमजोर सा पार्शियल सा बॉन्ड बना लेते हैं। तो ऊपर की लेयर नीचे की लेयर से, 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 इस तरीके से एक वीक बॉन्ड बनाकर जुड़ जाती है। अब इस वीक बॉन्ड की वजह से ये दोनों लेयर ऐसी ग्लाइड कर सकती है एक दूसरे के ऊपर, ये लेयर ऐसी फिसल सकती है, लेकिन ये टूट के ऐसे दूर नहीं निकल जाएगी कि ऊपर की लेयर वहां चली गई, नीचे की लेयर वहां चली गई, ऐसा कुछ नहीं होगा। क्या ये बात समझ में आ रही है मेरे प्यारे बच्चों? Great. Now the layers are held together by weak forces and can glide over one another. अब मुझे एक बात बताओ, अगर मेरा एक हाथ दूसरे हाथ के ऊपर से ग्लाइड कर रहा है तो मैं बोलूंगा मेरे हाथ के बीच में जरूर कुछ स्लिपरी मटेरियल लगा हुआ होगा। जैसे अभी मेरे हाथ पे बहुत ड्राइनेस हो रही है, अगर मैं बहुत सारा क्रीम लगा लूं या बहुत सारा ऑयल लगा लूं और हाथ को ऐसे ऐसे करूं तो हाथ में चिकनाहट हो जाएगी, चिकने हाथ हो जाएंगे, फिसल पाएंगे, मतलब स्लिपरी हो गए। उसी प्रकार आपकी ग्रेफाइट भी है। भाई ग्रेफाइट की पहली लेयर और दूसरी लेयर के बीच में कमजोर फोर्स होने की वजह से ये इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर ग्लाइड कर सकते हैं, स्लिप कर सकते हैं। इसलिए ग्रेफाइट की जो सरफेस होती है वो स्लिपरी होती है और इसीलिए ग्रेफाइट एक बहुत अच्छा ल्यूब्रिकेंट है। इसीलिए ग्रेफाइट को मशीनरीज में एज अ ल्यूब्रिकेंट यूज किया जाता है। देखो मेरी बात समझना, जैसे मान लो आप एक इंडस्ट्री में गए, बड़ी बड़ी मशीनें चल रही हैं, उन मशीनों में इतनी गर्मी निकलती है कि कई बार मशीन का टेम्परेचर 500-600 डिग्री सेल्सियस चला जाता है। अब इतने ज्यादा गर्म मशीन के अंदर अगर आपको फ्रिक्शन रिड्यूस करना है, चिकनाहट, ल्यूब्रिकेशन बढ़ाना है, तो आप ऑयल यूज करो। लेकिन बेटा ऑयल तो 200, 250, 300 डिग्री सेल्सियस पर जलने लग जाता है, बर्न हो जाता है। तो जो इंडस्ट्रीज में मशीनरीज वगैरह होती है ना, वहां पर सिंपल ऑयल का यूसेज उन मशीनों में नहीं किया जा सकता जिनका टेम्परेचर ज्यादा बढ़ जाता है। तो वहां पर ल्यूब्रिकेशन कॉज करने के लिए क्या करेंगे, वहां पर ल्यूब्रिकेशन कॉज करने के लिए हम लोग ल्यूब्रिकेंट के तौर पर ग्रेफाइट को यूज करेंगे, क्योंकि ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर ही ऐसा है। ग्रेफाइट की एक लेयर दूसरी लेयर के ऊपर इस तरीके से ग्लाइड कर सकती है, और क्योंकि ग्रेफाइट carbon का एक एलोट्रॉप है, इसका मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट भी हाई होगा, डायमंड जितना हाई नहीं होगा लेकिन फिर भी हाई तो होगा, इसलिए ग्रेफाइट को हम लोग ल्यूब्रिकेंट के तौर पर भी यूज कर सकते हैं। अच्छा, एक बात और इंपॉर्टेंट बताओ, जैसा मैंने आपको बताया कि carbon ग्रेफाइट के अंदर तीन carbon से जुड़ जाता है ये, लेकिन carbon का एक इलेक्ट्रॉन अभी भी यहां पर फ्री बैठा है। फ्री क्या है? ये carbon का एटम नीचे वाली लेयर के साथ में एक वीक बॉन्ड बना रहा है जो कभी भी टूट सकता है, एक वीक फोर्स बन रहा है जो कभी भी टूट सकता है। इसका मतलब ये carbon पूरी तरीके से एक इलेक्ट्रॉन को फ्री रखा हुआ है। और मैंने आप लोगों को कल के लेक्चर में, यानी जो सैटरडे को हुआ था सॉरी, और नहीं मंडे को हुआ था सॉरी, और आज जो लेक्चर हो रहा है वेडनेसडे को, मैंने आपको क्या कहा था कि अगर आपके पास में कंडक्टिविटी करने की ताकत हो तो आपके पास में दो चीजों की अवेलेबिलिटी हो सकती है, या तो आपके पास में फ्री आयंस अवेलेबल है जैसे सॉल्ट्स, या आपके पास में फ्री इलेक्ट्रॉन्स अवेलेबल होने चाहिए जैसे मेटल्स। और यहां पर ग्रेफाइट के अंदर हर carbon के पास में एक फ्री इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, ये फ्री इलेक्ट्रॉन, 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 ये free electron, there are several free electrons. और ज्यादा से ज्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन होने का मतलब है कि ग्रेफाइट एक गुड कंडक्टर होता है। गाइस इसे स्टार बनाकर एक पॉइंट नोट करो, सारे कोवेलेंट कंपाउंड बैड कंडक्टर होते हैं क्योंकि कोवेलेंट कंपाउंड के पास में किसी भी तरीके का फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होता। लेकिन ग्रेफाइट, ग्रेफाइट मेरे प्यारे बच्चों एक एक्सेप्शनल केस है क्योंकि ग्रेफाइट के पास में फ्री इलेक्ट्रॉन होता है and they are good conductor. अच्छा, ग्रेफाइट की डेंसिटी लो डेंसिटी क्यों होती है? यार आप खुद देखो ना, इसके दो लेयर के बीच में गैप आ गया, ये हेक्सागोन और ये हेक्सागोन के बीच में गैप आ गया, ये हेक्सागोन ये हेक्सागोन के बीच में गैप आ गया, और एक लेयर के नीचे दूसरी, दूसरी के नीचे तीसरी, तीसरी के नीचे चौथी, और हर लेयर के बीच में गैप। मतलब गैप होने की वजह से वॉल्यूम बढ़ रहा है, वॉल्यूम बढ़ रहा है, लेकिन मास तो उतना है ही नहीं। हर carbon कितना फैला फैला है, एक carbon यहां है, एक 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 यहां है, ये बीच में खाली स्पेस आ गई, फिर यहां नीचे खाली स्पेस आ गई, ये खाली स्पेस आ गई, तो number of carbon atom volume के मुकाबले कम है। तो यहां पर carbon के एटम कम होने की वजह से मास कम हो गया, लेकिन carbon की लेयर दूर दूर होने की वजह से वॉल्यूम बढ़ गया, तो वॉल्यूम ज्यादा हो गया, मास कम हो गया, मतलब डेंसिटी कम हो गई। क्योंकि हम लोग अभी अभी पढ़ के आए हैं कि डेंसिटी किस पर डिपेंड करती है, मास अपॉन वॉल्यूम पर। अगर आपका यहां पर वॉल्यूम बढ़ रहा है और अगर आपका मास यहां पर कम हो रहा है तो डेफिनेटली डेंसिटी भी कम होगी, क्योंकि डेंसिटी मास पर डिपेंड करती है। मास घटेगा तो डेंसिटी घटेगी। वॉल्यूम और डेंसिटी का उल्टा रिलेशनशिप है, क्योंकि डेंसिटी इस तरीके से डिनोमिनेटर में है, तो डेंसिटी और वेलोस, अ, वॉल्यूम में कैसा रिलेशन है, इनवर्स रिलेशन है। वॉल्यूम घटेगा तो डेंसिटी बढ़ेगी, लेकिन यहां तो उल्टा हो रहा है, यहां तो उल्टा हो गया, यहां पर वॉल्यूम बढ़ रहा है तो डेंसिटी डेफिनेटली यहां पर क्या होने लगेगी, घटने लगेगी, इसलिए इसकी डेंसिटी कम होती है। और गाइस ये रिएक्टिव होता है। क्यों रिएक्टिव होता है? Because of availability of free electron. Free electron होने की वजह से ग्रेफाइट का हर carbon एक नया बॉन्ड बनाने के लिए तैयार है। carbon के चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, चार में से तीन बॉन्ड कर चुके हैं, एक बॉन्ड नहीं किया, तो वो जो बॉन्ड नहीं किया है वो चाह के बॉन्डिंग कर सकता है, केमिकल रिएक्टिविटी कर सकता है। समझ में आ गई मेरे प्यारे बच्चों को बात? ग्रेट। ये दिखता है आपका ग्रेफाइट कुछ ऐसा, देखो जरा इसको, this is how your graphite looks like, this is how your graphite looks like. क्या मेरे प्यारे किडूस को ग्रेफाइट समझ में आ रहा है? देख लीजिए ग्रेफाइट कैसा दिख रहा है। एक carbon, दो, तीन, चार, पांच, छह, है ना। अच्छा, अगर आप देखें तो ये वाला एक carbon, ये वाला एक carbon और ये वाला एक carbon, ये तीन carbon इस carbon से जुड़े हुए हैं। अब ये ऊपर वाली लेयर, ये आपकी ऊपर वाली लेयर मेरे प्यारे किडूस के नीचे ये सेकेंड लेयर आ गई, सेकेंड के नीचे थर्ड लेयर आ गई, और ये कमजोर बॉन्ड आपको जो वीक बॉन्ड्स दिख रहे हैं, ये वीक बॉन्ड्स हैं यहां पर अवेलेबल, ये आपके वीक बॉन्ड है, और ये इस तरीके से एक लेयर दूसरे पे, दूसरी लेयर तीसरे पे, ऐसी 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 ग्लाइड कर सकती है। तो ग्रेफाइट कुछ ऐसा नजर आता है। चलिए ग्रेट, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे आखिरी एलोट्रॉप की, जो कि लेबोरेटरी में आर्टिफिशियली बनाया गया था। 1985 में इसको डिस्कवर किया था और यह देखा गया था कि अगर हम carbon को हाई टेम्परेचर पे रिएक्ट करने की कोशिश करें, हाई टेम्परेचर पे रखें, तो हमें 60 carbon का एक क्लस्टर दिखाई देगा जिसका केमिकल फॉर्मूला C60 होता है।
मतलब एक एलोट्रॉप के अंदर, एक मॉलिक्यूल के अंदर 60 carbon के एटम्स दिखाई देते हैं, इसलिए बकमिंस्टर फुलरेन्स को C60 फॉर्म भी बोला जाता है। It is also called as C60 form. Guys actually क्या हुआ, जब ये बकमिंस्टर फुलरेन जब डिस्कवर हुआ 1985 में, तो हमने ऑब्जर्व किया कि ये 60 carbon का एक क्लस्टर है and it is looking exactly like a football. It is looking like a football. ये एक फुटबॉल की तरह गोल मटोल था और फुटबॉल की तरह ही इसके अंदर कुछ चेक्स जैसे ऐसे छह रिंग के इस तरीके के आप लोगों को, ये इस तरीके के आप लोगों को क्लस्टर दिखाई दे रहे थे। क्या मेरा बात आप लोगों को समझ में आ रहा है प्यारा बच्चा? क्या आप लोगों को मेरा बात बढ़िया तरीके से समझ में आ रहा है बच्चा? ये इस तरीके से आपको यहां पर क्लस्टर्स दिखाई दिए थे, ठीक है। तो ये एक गोल फुटबॉल की तरह दिखाई दे रहा था। बाद में क्या हुआ, एक अमेरिकन आर्किटेक्ट थे जिनका नाम था रॉबर्ट बकमिंस्टर फुलर। इन्होंने बहुत पुराने जमाने में एक बिल्डिंग डिजाइन करी थी, एक बिल्डिंग डिजाइन करी थी जिसके छत पे जो अपन अपने अपनी इंडिया में गुंबज, गुंबज नहीं बोलते ना, मंदिरों के ऊपर ना गुंबज बना देता है, या दूर गुरुद्वारे पर या मस्जिदों में, या, अ, ये कहता है गोल सा गुंबज बना नहीं रहता है बिल्डिंग के ऊपर, डोम्स, ये इस तरीके से डोम्स नहीं बने हुए रहते हैं। तो वैसे इस अमेरिकन आर्किटेक्ट ने बिल्कुल फुटबॉल की तरह बिल्डिंगों की छत पर डोम्स बनाए थे, जिन्हें जियोडेसिक डोम्स बोला जाता है, जियोडेसिक डोम्स बोला जाता है। और ये जियोडेसिक डोम्स बिल्कुल आप मान के चलो एक फुटबॉल की तरह नजर आते हैं, एक गोल फुटबॉल की तरह आप लोगों को ये नजर आते हैं। और ये इस तरीके से आपको ये नजर आते हैं फुटबॉल की तरह, ये इस तरीके से आप लोगों को फुटबॉल की तरह ये लोग नजर आते हैं, ये है ना, ये जियोडेसिक डोम्स इस तरीके से नजर आते हैं। तो ये बिल्डिंगों की छत पे बनाए थे और इसका स्ट्रक्चर जो बकमिंस्टर फुलरेन ने बिल्डिंगों पे बनाया था और 1985 में डिस्कवर हुए carbon के 60 carbon वाले क्लस्टर का स्ट्रक्चर बिल्कुल सेम था। तो साइंटिस्ट लोगों ने रॉबर्ट बकमिंस्टर फुलरेन को ट्रिब्यूट देते हुए, इनके काम को, अ, ट्रिब्यूट देते हुए इस carbon के मॉलिक्यूल का, इस carbon के नए एलोट्रॉप का नाम इन आर्किटेक्ट के नाम पे रख दिया और इस आर्किटेक्ट का नाम रॉबर्ट बकमिंस्टर फुलर था, इसीलिए इस एलोट्रॉप का नाम पड़ गया बकमिंस्टर फुलरेन। क्या नाम पड़ गया? बकमिंस्टर फुलरेन। और गाइस बकमिंस्टर फुलरेन का स्ट्रक्चर क्या मैंने इसके अंदर ऐड नहीं किया है? नहीं किया है। मैं आपको बकमिंस्टर फुलरेन का स्ट्रक्चर इसके अंदर ऐड करके बताता हूं, आपको दिखाता हूं कि बकमिंस्टर फुलरेन कैसा होता है। मैंने डाउनलोड किया हुआ है। Yes, there you go, this is how your Buckminster fullerene looks like. ये देखो, ये है आपका बकमिंस्टर फुलरेन का डायग्राम। बिल्कुल आप देख सकते हैं कि ये एक, अ, फुटबॉल की तरह नजर आ रहा है। आप देखो, it is exactly looking like a football, और इस तरीके से बकमिंस्टर फुलरेन दिखाई देता है। आपको इसके बारे में ज्यादा डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है। अच्छा, इसे कॉमनली, इसे बल्कि बॉल भी बोला जाता है। It is commonly, it is also known as, commonly it is also known as bulky ball, क्योंकि फुटबॉल की तरह ये एक बल्कि बॉल होता है। 60 carbon का एक बॉल होना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो it is actually looking like a bulky ball. चलो मेरे प्यारे किडूस, क्या बात समझ में आ गई? ग्रेट। अब हम आगे बढ़ते हैं और एक नए टॉपिक की तरफ चलते हैं, that is unique nature of carbon. अगर आप सीबीएसई की किताब उठाएंगे तो जहां तक मुझे याद है कि सीबीएसई किताब में इसकी हेडिंग एक बहुत प्यारे तरीके से दे रखी है, friendly nature of carbon. I don't know अभी दे रखी है नहीं, लेकिन जब हम लोग 10th में थे तब मुझे याद आ रहा है इसे फ्रेंडली नेचर ऑफ carbon के नाम से भी दिया हुआ है। आप कमेंट सेक्शन में बताएं कि क्या मैं सही बोल रहा हूं। फ्रेंडली नेचर ऑफ carbon, ठीक है ना। फ्रेंडली नेचर ऑफ carbon क्यों, क्यों carbon इतने सारे कंपाउंड के साथ रिएक्शन करता है? एक बात बताता हूं, आपने हाइड्रोजन के कितने कंपाउंड्स देखे होंगे? सर देखे तो बहुत सारे, लेकिन हमने एक बात ऑब्जर्व करी है कि hydrogen most of the cases में carbon से जुड़ा हुआ है, ठीक है। आपने ऑक्सीजन के कितने कंपाउंड देखे? सर ज्यादा नहीं देखे। सोडियम के सर बहुत कम देखे, फास्फोरस के बहुत कम है, लेकिन carbon के सर आपने इस चैप्टर की शुरुआत में बोला था कि दुनिया में हर चीज carbon से बनी है। खाना देखो तो carbon से बना है, कपड़े देखो तो carbon से बने, प्लास्टिक देखो तो carbon से बना है, मोबाइल देखो तो carbon से बना है, बैटरी देखो तो carbon से बनी है, और, अ, मेडिसिन देखो तो carbon से बनी है, बॉडी में डीएनए देखो तो बो-, carbon से बना है, आरएनए carbon से बना है, हर जगह तो carbon है। तो सर इसका मतलब यह है कि क्या carbon अकेला एक ऐसा एलिमेंट है जो इस दुनिया में सबसे ज्यादा कंपाउंड बना चुका है? तो जी हां, आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं। आज की तारीख में, आज की तारीख में there are over 10 lakhs plus compounds, 10 lakh plus compounds of carbon are known. आपको पता है आज इस दुनिया में 10 लाख से ज्यादा carbon के कंपाउंड नोन हैं, और लेबोरेटरी में जो हमारे साइंटिस्ट आओ, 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 आओ करके बना रहे हैं वो तो बात ही अलग है।
दस लाख से ज्यादा सिर्फ carbon से बनने वाले कंपाउंड के बारे में हम लोगों को नॉलेज है। इसका मतलब आप समझ रहे हो कि carbon अपने आप में कितना ज्यादा वर्सेटाइल है। इससे यह बात प्रूफ होती है कि your carbon is a very versatile element. Carbon is a very versatile element. Sir versatile का मतलब सबसे दोस्ती करने वाला, सबसे बात करने वाला, सबसे जुड़ने वाला, बहुत वर्सेटाइल, सबसे रिएक्शन करने के लिए रेडी है, सबसे जुड़ने के लिए रेडी है। तो आपके पीरियोडिक टेबल के अंदर जो 118 एलिमेंट्स हैं उन सबको मिला दो, उसमें से 117 एलिमेंट एक तरफ और अपना carbon उस्ताद एक तरफ, ये अकेला उन 117 एलिमेंट्स पर भारी है, इसके अकेले के 10 लाख से ज्यादा कंपाउंड है। तो हमें इस बारे में पता लगाना होगा कि हमारे carbon में ऐसा क्या है जो बाकी एलिमेंट्स में नहीं है। क्या ये बात समझ में आ रही है? ये मूवी का डायलॉग नहीं हो गया चक दे इंडिया मूवी में वो जो, अ, सबसे सीनियर मोस्ट प्लेयर होती है शाहरुख खान के पास आके बोलती है ना कि ऐसा क्या है उसमें जो मुझ में नहीं है, वैसे ही हमारे carbon में ऐसा क्या है जो बाकी एलिमेंट्स में नहीं है, ये हमें जानना होगा। <laughs> तो हम जानने के लिए शुरू करते हैं। सबसे पहली property that is called as catenation property. ये कैटेनेशन प्रॉपर्टी से इंस्पायर्ड होके जब तक ये जान मूवी में एक गाना बना है, जिया जिया रे जिया रे जिया जिया रे जिया रे जिया जिया रे जिया रे जिया हो। सर ये क्या मतलब? क्योंकि उसमें वो लाइन रहती, खुद ही से मैंने इश्क किया रे, खुद ही से मैंने इश्क किया रे। वैसे ही कैटेनेशन प्रॉपर्टी मतलब उस गाने में अनुष्का शर्मा कैटेनेशन प्रॉपर्टी को एक्सप्लेन कर रही है, वो कह रही है खुद ही से मैंने इश्क किया। वैसे ही कैटेनेशन का प्रॉपर्टी का मतलब होता है खुद ही का खुद ही से जुड़ जाना, सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टी। कैटेनेशन का मतलब क्या होता है? कैटेनेशन का मतलब होता है सेल्फ लिंकिंग प्रॉपर्टीज, खुद का खुद ही से जुड़ जाना, that is called as self linking property. मतलब अगर आपके पास में carbon का एलिमेंट है तो carbon का एटम अपने जैसे दूसरे carbon के एटम के साथ में जुड़ता जाएगा, जुड़ता जाएगा, जुड़ता जाएगा, जुड़ता जाएगा, नॉन स्टॉप जुड़ता जाएगा, कंटिन्यूअसली जुड़ जाएगा और एक बहुत लंबी चेन, एक बहुत बड़ा कंपाउंड, ये कुछ भी बना सकता है। तो catenation is the self linking property, that is the property of the element to combine with its own atom, with its own atom and forms, and forms one ring, two chain, कौन से टाइप की, लीनियर टाइप की चेन, एंड तीसरा चेन, लेकिन इस बार ये चेन कैसी होगी, ब्रांच्ड होगी। क्या ये बात मेरे प्यारे बच्चों को समझ में आ रही है? मतलब अपने ही जैसे एटम के साथ में एक एलिमेंट जुड़ता जाएगा, जुड़ता जाएगा, जुड़ता जाएगा और क्या बना लेगा, एक बहुत बड़े से चेन, रिंग या ब्रांच को फॉर्म कर सकता है। क्या ये बात समझ में आ गई? कैटेनेशन समझ में आया? Now why carbon forms catenation, why carbon does catenation, why carbon, why carbon shows highest, why carbon shows highest catenation, highest catenation property. दुनिया में सबसे ज्यादा कैटेनेशन प्रॉपर्टी सिर्फ और सिर्फ carbon में ही क्यों होती है? देखो इसके पीछे दो रीजन है। पहला is the small size of carbon. पहला रीजन क्या है? पहला रीजन है small size of carbon. Carbon का एक बहुत ही ज्यादा स्मॉल और बहुत ज्यादा छोटा साइज होना। दूसरा is the effective nuclear charge, which can also be called as powerful nucleus, which can also be called as powerful nucleus. मतलब आपका न्यूक्लियस अच्छा बढ़िया पावरफुल है, इतना पावरफुल है कि वो एक वक्त पर चार इलेक्ट्रॉन को अपने पास में लाकर बॉन्डिंग कर सकता है, शेयरिंग कर सकता है। इतना पावरफुल नहीं है कि इलेक्ट्रॉन को पूरी तरीके से अट्रैक्ट करके खुद को एनायन बना ले। याद करो, याद करो, मैंने बताया है कि carbon इतना पावरफुल न्यूक्लियस नहीं रखता कि वो चार इलेक्ट्रॉन पूरी तरीके से खींच लाए। carbon इतना भी न्यूक्लियस कमजोर नहीं है कि वो चारों इलेक्ट्रॉन छोड़ दे, इसके पास में बीच की पावर है। अच्छा, तो carbon की तरह बहुत सारे ऐसे नॉन मेटल्स हैं जो इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं, जैसे hydrogen hydrogen, oxygen oxygen, nitrogen nitrogen, hydrogen carbon, hydrogen chlorine, hydrogen fluorine. मतलब दो नॉन मेटल, जब दो नॉन मेटल आपस में जाएँगे तो वो इलेक्ट्रॉन शेयर करेंगे, तो उन सारे नॉन मेटल्स के मुकाबले, उन सारे नॉन मेटल्स के मुकाबले न्यूक्लियस का, अपने carbon का न्यूक्लियस काफी अच्छा है।
carbon का न्यूक्लियस काफी अच्छा होता है, इसीलिए वो चार इलेक्ट्रॉन को शेयर करने के बाद उन चारों इलेक्ट्रॉन को अच्छे तरीके से पकड़ के रखता है, अच्छे तरीके से होल्ड करके रखता है, उसको अपने से दूर जाने नहीं देता। मतलब अगर एक बार carbon ने अपना इलेक्ट्रॉन किसी दूसरे एटम के इलेक्ट्रॉन के साथ शेयर कर लिया तो वो अपने इलेक्ट्रॉन को और सामने वाले के इलेक्ट्रॉन को प्रॉपरली होल्ड करके रखेगा, ना तो पास खींचेगा, ना तो दूर जाने देगा, ना तो टूटने देगा, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से होल्ड करके रखेगा। तो ये carbon की खासियत हो गई। और तीसरी खासियत क्या हो गई? Carbon है four electron in its valence shell, carbon have four electrons in its valence shell. इस वजह से क्या होगा, carbon एक वक्त में चार अलग-अलग एटम से जुड़ सकता है। carbon एक वक्त में चार अलग-अलग एटम से जुड़ सकता है। क्या बात समझ में आ गई? क्या ये बात समझ में आ गई? और इन तीनों कारणों की वजह से, इन तीनों कारणों की वजह से एक carbon दूसरे carbon के साथ में बहुत ज्यादा स्ट्रांग बॉन्ड बनाता है, forms a very strong bond. एक carbon दूसरे carbon एटम के साथ में जुड़कर बहुत ज्यादा स्ट्रांग बनाता है बॉन्ड, यानी एक carbon का दूसरे carbon से जो बॉन्ड बनता है वो बहुत तगड़ा, बहुत पावरफुल होता है। क्यों? क्योंकि ये carbon भी छोटा, ये carbon भी छोटा, ये carbon का न्यूक्लियस भी पावरफुल, ये carbon का न्यूक्लियस भी पावरफुल, इस carbon के आउटर मोस्ट शेल में भी चार इलेक्ट्रॉन, इस carbon के आउटर मोस्ट शेल में भी चार इलेक्ट्रॉन, ये carbon का न्यूक्लियस अपने इलेक्ट्रॉन के साथ साथ सामने वाले के इलेक्ट्रॉन को पकड़ेगा, ये carbon का न्यूक्लियस अपने इलेक्ट्रॉन के साथ साथ सामने वाले के इलेक्ट्रॉन को भी होल्ड करेगा, और दोनों एक बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग कोवेलेंट बॉन्ड बनाएंगे, बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग कोवेलेंट बॉन्ड बनाएंगे, और इस वजह से इस बॉन्ड को तोड़ना हमारे लिए बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। और इसीलिए एक carbon दूसरे से, दूसरा carbon तीसरे से, तीसरा carbon चौथे से, चौथा carbon पांचवें से जुड़ता चला जाएगा, जुड़ता चला जाएगा, जुड़ता चला जाएगा और कैटेनेशन प्रॉपर्टी शो करेगा। गाइस, हमारा carbon तीन तरीके के कंपाउंड बनाता है कैटेनेशन के बाद में। पहला कंपाउंड बनता है linear chain like compound. Linear chain, linear chain का मतलब क्या है? एक carbon दूसरे से, दूसरा carbon तीसरे से, तीसरा carbon चौथे से, इस तरीके की लंबी लंबी चेन्स बन सकती है। इस तरीके से आप लोगों को लंबी लंबी चेन बनती हुई दिखाई देगी। सर बाकी के क्या होंगे? बाकी के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो carbon के अलावा किसी दूसरे एटम से जुड़ सकते हैं। जैसे मान लो यहां पर एक carbon दूसरे से जुड़ गया, तो अब इस carbon के बाकी के तीन इलेक्ट्रॉन्स का क्या होगा? हो सकता है उसने बाकी के तीन इलेक्ट्रॉन्स हाइड्रोजन के साथ में शेयर कर ली हो, है ना। यहां पर एक carbon ने अपना एक इलेक्ट्रॉन पीछे वाले carbon से और एक इलेक्ट्रॉन आगे वाले carbon से जोड़ लिया, लेकिन सर बाकी के दो इलेक्ट्रॉन का क्या होगा? हो सकता है इसने एक इलेक्ट्रॉन किसी हेलोजन के साथ जोड़ लिया हो, हो सकता है इसने एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के साथ जोड़ लिया हो। तो बाकी क्या हमको कोई चिंता नहीं है, बाकी की हमें कोई चिंता नहीं है। हमें यहां पर यह देखना है कि एक carbon दूसरे carbon एटम से जुड़ जुड़ के, जुड़ जुड़ के, जुड़ जुड़ के, जुड़ जुड़ के कितनी लंबी चेन बना सकता है। तो ये फॉर्म्स अ लॉन्ग चेन। ऐसे कंपाउंड को लीनियर चेन कंपाउंड बोलते हैं, यानी carbon carbon से जुड़ता चले, जुड़ता चले, जुड़ता चले, जुड़ता चले और जुड़ता चले। दूसरा होता है मेरे प्यारे बच्चों ब्रांच्ड चेन। दूसरा क्या होता है मेरे प्यारे kiddos? Kiddos branched chain, very good. दूसरी चेन कौन सी होती है? दूसरी चेन होती है आपकी ब्रांच्ड चेन। बेटा ब्रांच्ड चेन का मतलब क्या होता है? देखो ब्रांच्ड चेन के अंदर आपने पेड़ देखा है, पेड़, जैसे एक पेड़ की ये ब्रांच चल रही है, एक स्टेम चल रहा है, उसके बाद यहां से इसकी कुछ ब्रांचिंग निकल जाती है, ये ब्रांच हो गया। ठीक उसी प्रकार अगर मैं इमेजिन करूं कि एक carbon की लंबी चेन चल रही है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, मान लो ये आपके carbon की एक लंबी चेन चल रही है, लेकिन इस लंबी चेन के अलावा भी मेरे प्यारे बच्चों ऐसा हो सकता है कि ये carbon से एक carbon इधर जुड़ जाए, इस carbon से एक carbon इधर जुड़ जाए, हो सकता है ये carbon से एक carbon इधर जुड़ जाए, एक carbon इधर जुड़ जाए, एक carbon इधर जुड़ जाए। तो अब आप देखो ये आपके carbon की एक लंबी चेन थी, ये एक लीनियर कंपाउंड बन ही रहा था कि अचानक से क्या हुआ, एक ब्रांचिंग इधर निकल गई और एक ब्रांचिंग इधर निकल गई। तो अब आपका कंपाउंड कैसा दिख रहा है, ये एक लंबी चेन, एक ब्रांच इधर और एक ब्रांच इधर, तो ये ब्रांचिंग नहीं बन गई। तो इस तरीके के कंपाउंड को ब्रांच्ड चेन कंपाउंड बोलते हैं। इस तरीके के कंपाउंड को क्या बोलते हैं? ब्रांच्ड चेन कंपाउंड। अच्छा, यहां पर आप देखो एक कैटेनेशन को भी दिखा रहा है, यही तो कैटेनेशन है कि एक carbon एक वक्त पे बहुत सारे carbon से जुड़ सकता है, ठीक है। और तीसरा हो गया मेरे प्यारे बच्चों रिंग। तीसरा क्या हो गया मेरे प्यारे बच्चों? आपका ring compounds. Sir ring compounds मतलब क्या? मतलब आपने वो नोकिया के मोबाइल में वो स्नेक वाला गेम खेला है, वो सांप एक एक क्यूब खाता जाता है, खाता जाता है और उसका साइज बढ़ता जाता है, बढ़ता जाता है, अल्टीमेटली उसका साइज इतना बढ़ जाता है कि वो सांप घूम के आता है और खुद ही की पूंछ से टकरा जाता है और हम लोग हार जाते हैं। इसी को बोलते हैं रिंग कंपाउंड। मतलब आपका carbon है, ये दूसरे carbon से जुड़ा, ये तीसरे carbon से जुड़ा, ये चौथे carbon से जुड़ा, ये पांचवें carbon से जुड़ा, ये छठे carbon से जुड़ा, और आपका ये पहला carbon दूसरे से, दूसरा carbon तीसरे से, तीसरा carbon चौथे से, चौथा carbon पांचवें से, पांचवा carbon छठे से, छठा carbon वापस से पहले carbon से जुड़ गया। ये बन गए ring. This is your ring structure. ये कहलाता है आपका ring structure. This is your ring structure. क्या ये बात समझ में आई मेरे प्यारे किडूस? पहला carbon दूसरे से, दूसरा carbon तीसरे से, तीसरा carbon चौथे से, चौथा पांचवें से, पांचवा छठे से, छठा सातवें से, सातवां आठवें से और आठवां पहले से। इस तरीके के स्ट्रक्चर को रिंग कंपाउंड्स बोलते हैं। और ये स्ट्रक्चर बनाने की काबिलियत सिर्फ आपके carbon के पास होती है। अच्छा सर, carbon के अलावा कैटेनेशन और कौन शो करता है? तो गाइस एक बात याद रखेंगे दैट सिलिकॉन, सिलिकॉन carbon के बाद पीरियोडिक टेबल में जब आप पीरियोडिक टेबल देखोगे तो पीरियोडिक टेबल के अंदर carbon के जस्ट बाद सिलिकॉन आता है। तो carbon के बाद silicon shows second highest catenation along with sulphur, phosphorus. Silicon एक वक्त पे 8 एटम्स को ज्वाइन कर सकता है। कार, अ, सल्फर भी एक वक्त पे 8 सल्फर के एटम को ज्वाइन कर सकता है। फास्फोरस एक वक्त में 4 फास्फोरस को ज्वाइन कर सकता है। इससे ज्यादा नहीं, इससे ज्यादा किसी में दम है ही नहीं। लेकिन हमारा carbon एक वक्त पर चाहे तो हजारों लाखों carbon जोड़ सकता है। तो carbon में और सिलिकॉन में क्या फर्क है? पहला फर्क, carbon का एटॉमिक साइज छोटा है, एक carbon का साइज दूसरे carbon का साइज छोटा है, ये दोनों carbon के साइज छोटे हैं, इन दोनों के न्यूक्लियस पावरफुल है इसलिए स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बना रहे हैं। लेकिन यहां पर सिलिकॉन का साइज बड़ा हो गया, अब एक सिलिकॉन का साइज बड़ा हो गया, दूसरे सिलिकॉन का साइज बड़ा हो गया, तो बेटा इनका न्यूक्लियस अंदर दब गया। अब एक बात समझो, मैं न्यूक्लियस हूं, मेरे अंदर प्रोटॉन है, मैं पॉजिटिव हूं, मेरा इलेक्ट्रॉन नेगेटिव, मैं मेरे इलेक्ट्रॉन को पकड़ूंगा, मेरा इलेक्ट्रॉन दूसरे एटम के इलेक्ट्रॉन के साथ बॉन्डिंग बना रहा है, तो मैं मेरे इलेक्ट्रॉन के साथ साथ दूसरे वाले एटम के इलेक्ट्रॉन को भी होल्ड करना चाहूंगा। लेकिन ये मैं कब कर पाऊंगा? जब मैं एक्सपोज्ड रहूंगा, जब मैं देख पाऊंगा कि मेरा इलेक्ट्रॉन कहां है और मेरे इलेक्ट्रॉन से कौन जुड़ रहा है। लेकिन जब मेरे आसपास नंबर ऑफ शेल बढ़ते जाएंगे, जैसे न्यूक्लियस के आसपास पहला शेल आ गया के, के के बाद आ गया एल, एल के बाद आ गया एम, एम के बाद आ गया एन, एन के बाद आ गया ओ। अब जब मेरे आगे शेल्स बढ़ते जाएंगे तो मैं तो अंदर दबता जाऊंगा, मैं तो अंदर छुपता जाऊंगा। अब एम शेल में मेरा इलेक्ट्रॉन मुझे नहीं दिख रहा है क्योंकि मेरे पास में के शेल, के के बाद एल, एल के बाद एम, एम के बाद एन, तो इतने सारे शेल बढ़ जाएंगे तो मेरी नजर अपने खुद के इलेक्ट्रॉन पे नहीं पड़ेगी। तो वो किससे बॉन्डिंग कर रहा है मुझे क्या पता। इमेजिन करो एक क्लासरूम में बैठे हो, मैं न्यूक्लियस हूं, मतलब मैं तुम्हारा टीचर हूं, मेरे पास में एक फर्स्ट बेंच बनी हुई है, इस पे दो बच्चे बैठे हैं, के शेल। मेरी पूरी नजर उन दोनों बच्चों पर रहेगी क्योंकि मैं पढ़ाते पढ़ाते उनकी कॉपी में देख सकता हूं लिख रहे हैं कि नहीं, क्या कर रहे हैं, बात तो नहीं कर रहे। उन दो के बाद में पीछे और एक बेंच लगी हुई, सेकंड बेंच एल शेल, उसमें कुछ बच्चे बैठे हुए, मैं उन पर नजर रख सकता हूं क्योंकि मुझे दिखेंगे कि ये क्या कर रहे हैं। लेकिन एल के बाद एम थोड़े दूर हो जाएंगे, वो मुझे दिखेंगे जरूर, लेकिन वो कॉपी में अगर सिर्फ ऐसे ऐसे पेन चलाते हो, नोट्स नहीं बनाए, तो मुझे क्या मालूम पड़ रहा है, मुझे दिख थोड़ी रहा है। एम के बाद एन और पीछे पीछे जितने शेल बढ़ते जाएंगे, वो बच्चे पीछे मोबाइल चलाएं, खाना खाएं, गुटखा खाएं, दारू पिएं, मुझे क्या पता चलेगा क्योंकि पीछे बैठ के क्या कर रहे हैं गॉड नोस। यही आपके न्यूक्लियस के साथ होता है। तो carbon के अंदर सिर्फ दो शेल होते हैं, के शेल और एल शेल। इसीलिए carbon का न्यूक्लियस एल शेल वाले इलेक्ट्रॉन जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, भाई carbon की बॉन्डिंग में ये चार इलेक्ट्रॉन जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो एल शेल के हैं, तो न्यूक्लियस जो है वो के शेल के साथ साथ एल शेल को होल्ड करेगा। लेकिन सिलिकॉन में के के अंदर दो, एल के अंदर आठ और एम के अंदर चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब आप देखो ये थोड़ा दूर हो गया न्यूक्लियस से, साइज बड़ा हो गया, न्यूक्लियस से दूर हो गया, इसलिए अब सिलिकॉन का न्यूक्लियस अपने खुद के इलेक्ट्रॉन को पकड़ ले वही बहुत है, और वो वैलेंस शेल का इलेक्ट्रॉन सिलिकॉन का जब दूसरे सिलिकॉन के एटम के साथ में शेयरिंग करेगा, तब ये सिलिकॉन अपने इलेक्ट्रॉन को तो ठीक से होल्ड नहीं कर पा रहा, वो दूसरे वाले सिलिकॉन के इलेक्ट्रॉन को कहां से होल्ड कर पाएगा, उसको कहां से पकड़ पाएगा। इसीलिए एक सिलिकॉन का एटम जब दूसरे सिलिकॉन के एटम के साथ में जुड़ता चला जाता है तब क्या होता है कि एक तो सिलिकॉन के एटम का साइज बढ़ा। अब इमेजिन करो ये पेन है, अब इस पेन के इधर में एक बहुत भारी पांच किलो का वजन रख दूं और इधर एक पांच किलो का वजन रख दूं, तो ये दोनों ऐसे झुक जाएंगे और कुछ समय बाद हो सकता है कि पेन बीच में तड़ाक से टूट जाए। यही होता है आपके सिलिकॉन में। ये सिलिकॉन का साइज भी बढ़ा, ये सिलिकॉन का मास भी बढ़ा, ये सिलिकॉन भारी।
ये सिलिकॉन का साइज बढ़ा, ये सिलिकॉन का मास बढ़ा, ये सिलिकॉन भी भारी, तो ये वाला जो बॉन्ड है ये धीरे धीरे कमजोर हो जाएगा और अल्टीमेटली ब्रेक हो जाएगा। लेकिन carbon में ऐसा नहीं है, ये carbon भी छोटू, ये carbon भी छोटू, मतलब ये पेन के आसपास एक छोटी सी बॉल लगा दी मैंने इधर, एक छोटी सी बॉल लगा दी इधर, अब कुछ भी नहीं होगा, ये बॉन्ड बिल्कुल स्ट्रेट और प्रॉपर रहेगा। समझ में आ गई बात आप लोगों को? अच्छा, सल्फर और फॉस्फोरस में क्या होता है, एक इनके पास में चार इलेक्ट्रॉन होते ही नहीं शेयर करने को, सल्फर के पास में दो इलेक्ट्रॉन शेयर करने को होते हैं और सल्फर में भी के, एल और एम शेल होते हैं, कोई मतलब ही नहीं निकलता। फिर आपके फॉस्फोरस में भी के, एल और एम शेल होते हैं, कोई फर्क ही नहीं निकलता। जैसे silicon, sulphur, phosphorus catenation show करते हैं, पर carbon जितना कोई शो नहीं कर पाता। क्या आप लोगों को सबको कैटेनेशन प्रॉपर्टी बहुत बढ़िया तरीके से, अंधाधुंध तरीके से, धनाधन तरीके से समझ में आ गई? क्या किसी को कोई परेशानी, क्या किसी को कोई दिक्कत? ग्रेट, चलिए अगली प्रॉपर्टी की तरफ चलते हैं, that is tetravalency. Now guys, आप सभी लोग जानते हैं टेट्रावेलेंसी का मतलब क्या होता है। carbon का एटॉमिक नंबर सिक्स, मतलब carbon के के शेल में दो इलेक्ट्रॉन और carbon के एल शेल में आठ इलेक्ट्रॉन, मतलब carbon के पास में टोटल चार इलेक्ट्रॉन्स हैं शेयर करने के लिए। देयरफॉर carbon एक वक्त में, therefore at a time, therefore at a time carbon can form bonds with four different और सेम एटम्स और स्पीशीज। carbon एक वक्त पे चार बॉन्ड बनाने की ताकत रखता है, जिसे हम लोग बोलते हैं टेट्रावेलेंसी। क्या ये बात मेरे प्यारे बच्चों को समझ में आ गई? क्या इसके अंदर कोई दिक्कत? अच्छा, ये जो भी बॉन्ड बनाएगा, because of small size, because of small size of carbon, because of small size of carbon, its bonds are very strong, its bonds are very strong, यानी इसके जो बॉन्ड्स होते हैं वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग होते हैं। इस वजह से carbon जो अपने चार बॉन्ड बना रहा है वो चारों के चारों बहुत मजबूत, बहुत स्ट्रांग और बहुत ताकतवर होंगे। इजीली उनको तोड़ना हमारे लिए बहुत ही ज्यादा मुश्किल होता है। क्या ये बात मेरे प्यारे बच्चों को समझ में आ रही है? आप लोगों को मैंने एग्जाम्पल तो करा ही रखा है। carbon एक दो तीन चार, ये carbon के पास मान लो हाइड्रोजन आ गए, तो आप देखो ना carbon अकेला एक वक्त में चार हाइड्रोजन को सेटिस्फाई कर रहा है।
कर रहा है कि नहीं कर रहा है? carbon एक वक्त पे अकेला चार क्लोरीन को सेटिस्फाई कर रहा है, कर रहा है कि नहीं कर रहा है? कर सकता है, क्योंकि carbon के पास में चार इलेक्ट्रॉन है। तो इस तरीके से आपके carbon के पास में टेट्रावेलेंसी होती है और इस वजह से वो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाता है। क्या ये बात समझ में आ रही है आप लोगों को? तो टेट्रावेलेंसी सेकंड पॉइंट हो गया। और तीसरा is the tendency to form multiple bond. Guys आप सभी लोग जानते हैं कि हमारा जो carbon होता है ये तीन तरीके के बॉन्ड बनाता है। पहला बॉन्ड आपका सिंगल बॉन्ड, दूसरा बॉन्ड आपका डबल बॉन्ड और तीसरा बॉन्ड आपका ट्रिपल बॉन्ड। carbon डिपेंड करता है कंडीशन पर, डिपेंड करता है सिचुएशन पर कि carbon के पास में अभी कैसी सिचुएशन चल रही है, वो सिंगल, डबल और ट्रिपल बॉन्ड बना सकता है। गाइस सिंगल बॉन्ड को हमेशा सैचुरेटेड बॉन्ड बोला जाता है। सिंगल बॉन्ड को बनाने वाले carbon के कंपाउंड्स को सैचुरेटेड कंपाउंड्स बोला जाता है। वहीं डबल और ट्रिपल बॉन्ड बनाने वाले carbon कंपाउंड्स को अनसैचुरेटेड कंपाउंड बोला जाता है। इमेजिन करते हैं एक बात को, मान लो आप लोगों को बहुत भूख लगी, आप लोग स्कूल में हैं, जैसे ही आपने आपका टिफिन खोला आप देखते हैं कि आपके टिफिन बॉक्स के अंदर आपकी फेवरेट पनीर टिक्का मसाला सब्जी है और आप एक वक्त पे चार रोटी खा सकते हैं। अगर आपको बहुत भूख लगी है तो आप लंच में चार रोटी खा सकते हो, क्योंकि सब्जी आपके पसंद की है पनीर टिक्का मसाला, आप अपनी चार रोटी खा के अपना पूरा टिफिन सफा चट करके डकार लेके सेटिस्फाई हो गए। अब अगर आपका दोस्त आपके पास में आता है बोलता है भाई मेरे टिफिन में से तू एक रोटी खाएगा क्या, आप बोलोगे नहीं यार मेरा पेट भर गया है, मैंने मेरी चार रोटी कंप्लीट कर ली है, पनीर टिक्का मसाला पूरा खा लिया है, अब मैं संतुष्ट हूं, सेटिस्फाइड हूं। That is called as saturated compound. That means अगर आपका एक carbon अपने चार इलेक्ट्रॉन्स और इन चारों इलेक्ट्रॉन्स को किसी भी एक्स वाई जेड कंपाउंड के साथ में, किसी भी एक्स वाई जेड कंपाउंड के साथ में बॉन्ड बनाकर सेटिस्फाई कर ले, उसे सैचुरेटेड कंपाउंड बोलते हैं, सिंगल बॉन्ड। यानी when carbon forms all four single bonds, सारे के सारे बॉन्ड कैसे होने चाहिए, single bond with Four different atoms, with four different atoms, ऐसे कंपाउंड्स को हम लोग बोलते हैं सैचुरेटेड कंपाउंड। और ये सारे बॉन्ड्स, ये सारे बॉन्ड्स आपको सिंगल बॉन्ड नजर आ रहे हैं। क्या आपको सिंगल बॉन्ड नजर आ रहे हैं? बिल्कुल 100% आप लोगों को ये सिंगल बॉन्ड नजर आ रहे हैं। लेकिन अगर मैं डबल और ट्रिपल बॉन्ड की बात करूं, अब इमेजिन करो आपने अपना टिफिन खोला, आप देख रहे हैं अरे यार ये तो गवार फली की सब्जी है, अरे यार मजा नहीं आया, मजा नहीं आया। अब आपने क्या करा, आपने आपकी चार रोटी में से तीन रोटी खा ली और एक रोटी आपने जबरदस्ती टिफिन में पटक रखी है। भूख है, भूख तो चार रोटी खाने की ही है, लेकिन आपने सब्जी पसंद ना होने की वजह से तीन ही रोटी खाई। अब अगर आपका दोस्त अपना टिफिन लेकर आता है, बोलता है भाई मेरे इसमें से एक रोटी खाएगा क्या, मेरे पास में बहुत अच्छा आलू का पराठा है, तो आप बोलोगे यार भूख तो लगी है, एक रोटी या एक पराठा खाने की जगह है, तो आप क्या करोगे, आप उसका आलू का पराठा खा लोगे। क्यों? क्योंकि तुम्हारे पेट में जगह है। ठीक उसी प्रकार डबल बॉन्ड के अंदर क्या होता है, आपका एक carbon, आपका एक carbon दूसरे एलिमेंट के साथ में बॉन्ड तो बना लेता है, लेकिन यहां पर आप देख पा रहे हो कि ऑक्सीजन के साथ में इसने सिंगल बॉन्ड बनाया। अब अभी देखो कि ऑक्सीजन के पास में एक इलेक्ट्रॉन और है, और अब carbon के पास में इन तीन एटम के अलावा और कोई एटम ही नहीं, कोई ऑप्शन ही नहीं है। इस बेचारे carbon के पास में चौथा बॉन्ड बनाने का कोई ऑप्शन ही नहीं है, तो वो अपने चौथे इलेक्ट्रॉन को मजबूरी में इस ऑक्सीजन के दूसरे इलेक्ट्रॉन के साथ में शेयर कर लेगा और एक डबल बॉन्ड बना लेगा। Now this is called as double bond. इसे क्या बोला जाता है? Double bond, double covalent bond. This is called as double covalent bond. अब एक बात समझना, carbon की हमेशा से क्या इच्छा रही है? चार सिंगल बॉन्ड बना के चार एटम से जुड़ने की, टेट्रावेलेंसी। लेकिन यहां पर carbon ने क्या किया है, अभी एक ऑक्सीजन के साथ में डबल बॉन्ड बनाया है। मतलब carbon को जब मौका मिलेगा, carbon को जैसे मौका मिलेगा, वो अपना ये डबल बॉन्ड तोड़ सकता है और इस डबल बॉन्ड को तोड़ के किसी दूसरे एटम के साथ में एक और नया बॉन्ड बना के चार सिंगल बॉन्ड बना सकता है। समझ में आ गई बात? इसका मतलब अभी अनसेचुरेटेड है। अनसेचुरेटेड मतलब carbon अभी सेटिस्फाइड नहीं है। The carbon is not satisfied yet. चलो एक काम करते हैं, दोनों तरफ carbon ले लेते हैं ताकि आप लोगों को समझने में और मजा आए। नाउ ये carbon बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं है, दोनों carbon सेटिस्फाइड नहीं है क्योंकि दोनों ने एक एक डबल बॉन्ड मजबूरी में बनाया, तो ये अनसेचुरेटेड हो गया। और गाइस ट्रिपल बॉन्ड की अगर मैं आप लोगों से बात करूं, if we talk about triple bond, तो ये carbon एक हाइड्रोजन के साथ, ये carbon एक हाइड्रोजन के साथ चला गया, लेकिन अब इस carbon के तीन इलेक्ट्रॉन और इस carbon के तीन इलेक्ट्रॉन फालतू पड़े, तो ये एक बॉन्ड तो बना लेगा स्ट्रॉन्ग, लेकिन अब ये जो दो नए बॉन्ड बने हैं, एक ऊपर वाला देख लो और एक नीचे वाला देख लो, ये जो दोनों बॉन्ड है ये इसने मजबूरी में बनाए हैं। अब ये carbon भी एक वक्त में चार एटम से जुड़ना चाहता है, दो एटम से जुड़ा हुआ है, इसको दो और एटम से जुड़ना है, तो ये को जब मौका मिलेगा ये उस बॉन्ड को तोड़ देगा। सिमिलरली ये carbon की अगर मैं बात करूं तो ये भी एक हाइड्रोजन और एक carbon से जुड़ा हुआ है, इसने भी ये जो दो बॉन्ड बनाए हैं ये मजबूरी में बनाए, तो इसकी भी जब इच्छा होगी ये इस बॉन्ड को तोड़ेगा और अलग हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अभी भी ये अनसेचुरेटेड है। तो हमेशा ध्यान रखना, अगर कोई carbon एक वक्त पे चार एटम से कंबाइन होकर चार सिंगल बॉन्ड बना रहा है तो वो सैचुरेटेड है, लेकिन अगर आपका carbon एक वक्त पे तीन एटम या एक वक्त पे दो एटम से कंबाइन होता है, तो जब एक carbon एक वक्त पे एक, दो और तीन एटम से कंबाइन होता है तो आपको एटलीस्ट एक डबल बॉन्ड दिखाई देता है। जब आपका carbon एक वक्त पे एक और दो एटम से कंबाइन होता है तब आप लोगों को यहां पर ट्रिपल बॉन्ड नजर आता है, और ये दोनों ही केसेस में आपका carbon सेटिस्फाइड नहीं होता। लेकिन आप देखो, आप carbon से सीखो कि जब उसके पास में चार एटम नहीं है तो उसने तीन एटम से भी काम चला लिया, उसने तीन एटम से कैसी जुगाड़ बैठाई कि उसने इधर भी कंपाउंड बना लिया, उसने मल्टीपल बॉन्ड बना लिए, उसने एक carbon ने दूसरे एटम के साथ में डबल बॉन्ड बना लिए, एक carbon ने दूसरे एटम के साथ में ट्रिपल बॉन्ड बना लिए, लेकिन उसने कंपाउंड बनाने का मौका नहीं छोड़ा, उसने यहां भी कंपाउंड बना लिया। और आप देखो ये एक नए कंपाउंड का फॉर्मेशन हो गया, ये एक नए कंपाउंड का फॉर्मेशन हो गया। मतलब carbon के पास में टेंडेंसी होती है मल्टीपल बॉन्ड बनाने की, इसीलिए carbon के ढेरों, लाखों, सैकड़ों, अनगिनत कंपाउंड हो सकते हैं इसकी ये प्रॉपर्टी होने की वजह से। क्या बात समझ में आ गई आप लोगों को? क्यों? अच्छा, carbon single bond, double bond and triple bond क्यों बना रहा है? Because carbon have capacity, because carbon have capacity to share electrons, it can share up to 4 electrons can be shared. एक वक्त पर ये 4 इलेक्ट्रॉन तक शेयर कर सकता है, ये carbon के अलावा और किसी के पास में कैपेसिटी नहीं है। चले गाइस, विद दिस आपके चैप्टर का ये वाला पार्ट खत्म होता है। अब अगले चैप्टर से हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री वाला पार्ट, नॉमेनक्लेचर वाला part, hydrocarbon, functional group, homologous series, IUPAC nomenclature जैसी चीजें शुरू करेंगे। आई होप आज की क्लास में आपको जितना मैंने पढ़ाया समझ में आया होगा। आप लोगों की एग्जाम 10th ऑफ मे को होने वाली है। हमारे पास में अभी बहुत टाइम है। Amrita ma'am, Amrita Rawal biology channel पर बायोलॉजी कंप्लीट करवा रही है। आपका MRITUNJAYPANDYA, आपके अपने मृत्युंजय सर इस चैनल gravity circle पर केमिस्ट्री कंप्लीट करा रहे हैं। चैप्टर केमिस्ट्री के दो ही हैं, उधर बायो में भी शायद दो या तीन ही चैप्टर हैं। ये कंप्लीट कराने के बाद हम लोग हमारा इस क्रैश कोर्स को कंप्लीट करने के बाद हम आप लोगों के लिए practice session, sample paper solving session जैसी चीजें भी लेकर आएंगे। और जल्दी ही आपका क्लास 11th का नया सेशन gravity circle पर शुरू होने वाला है। तो गाइस हमारे साथ में क्रैश कोर्स कंप्लीट कीजिए और gravity circle पर बने रहिए क्लास 11 की केमिस्ट्री और बायोलॉजी को फोड़ने के लिए। तो that's all for this lecture. Bye bye, tata, take care, good night and keep studying प्यारे प्यारे बच्चों।